Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज हम लोग David Ricardo की pure labour cost theory of value को कवर करेंगे। थोड़ा सा हम लोग इसमें scarcity एंड जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को लेके इन्होंने बताया था उसको भी कवर करेंगे। कौन से टाइप की इन्होंने अलग अलग commodities बताई थी, इन सब चीज़ों को जानेंगे और क्या इनकी थ्योरी के मेजर ड्रॉबैक्स या criticism थे, इन सभी चीज़ों को हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। So without wasting time let us start with the theory.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
सबसे पहले हम लोग Ricardo की Theory of value का बैकग्राउंड देखेंगे। देखिए, Ricardo ने भी जिस तरीके से एडम स्मिथ ने वैल्यू इन यूज़ और वैल्यू इन एक्सचेंज को डिफ्रेंशिएट किया था, उसी तरीके से Ricardo ने एक्सचेंजेबल वैल्यू को डिफ्रेंशिएट किया और साथ ही साथ इन्होंने एक यूटिलिटी का कंसेप्ट थोड़ा सा लाया कि यूटिलिटी के अकॉर्डिंगली किस तरीके से हम लोग अलग-अलग तरह की चीज़ों को अलग-अलग commodities को बांट सकते हैं, किसकी यूटिलिटी ज़्यादा है या किसकी यूटिलिटी कम है, इसके अनुसार। The other factors which determine the exchange value were scarcity and quantity of labour required to obtain them. अब देखिए, इन्होंने एक्सचेंज वैल्यू के लिए सबसे पहले क्या बताया कि कोई ना कोई जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी कोई यूटिलिटी होनी चाहिए। यूटिलिटी यानी एबिलिटी टू सेटिस्फाई, वो हमारी किसी न किसी मांग को पूरा करता हो। एक्सचेंजेबल वैल्यू की यहाँ पर बात हो रही है, वैल्यू इन यूज़ की बात नहीं हो रही है। एक्सचेंजेबल वैल्यू क्या होती है, देखिए पहले भी मैंने आपको एडम स्मिथ की वीडियो में डिफ्रेंशिएट किया था। वैल्यू इन यूज़ क्या होती है कि किसी चीज़ की हमारे लिए क्या उपयोगिता है, उसका क्या हम लोग उसको किस चीज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे पानी का जो वैल्यू इन यूज़ होता है वो बहुत ज़्यादा है क्योंकि वो हमारे ज़िंदगी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक्सचेंज वैल्यू क्या होती है, किसी चीज़ को किसी चीज़ के बदले में मिलने वाली जो वैल्यू होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर एक सोने का सिक्का किसी को देता हूँ तो मुझे उसके बदले में क्या-क्या चीज़ें मिल सकती हैं, वो उसकी एक्सचेंज वैल्यू होगी। तो एक्सचेंजेबल वैल्यू की Ricardo ज़्यादा बात करते हैं, ये वैल्यू इन यूज़ की उतनी ज़्यादा बात नहीं करते हैं। एक्सचेंजेबल वैल्यू के लिए ये क्या कहते हैं, किसी चीज़ में यूटिलिटी होनी चाहिए, यानी उसका कुछ एक अच्छा उपयोग होना चाहिए, तभी उसमें क्या होगा, एक्सचेंजेबल उसकी वैल्यू होगी। और ये जो एक्सचेंजेबल वैल्यू है ये दो चीज़ों पर डिपेंड करती है, या तो scarcity यानी उसकी कमी पर, या फिर दूसरा क्या बताते हैं ये लेबर के हिसाब से। लेबर यानी कितना उसे पाने में मेहनत लगी है, कितना उसे पाने में या बनाने में संघर्ष हुआ है। इन दो बातों पर क्या डिपेंड करता है, किसी भी चीज़ की एक्सचेंज वैल्यू डिपेंड करती है। Ricardo का मेन फोकस एक्सचेंज वैल्यू पर ही था कि चीज़ों को अदला बदली करने के लिए चीज़ों की क्या वैल्यू होगी। वैल्यू इन यूज़ को इन्होंने इतना इंपॉर्टेंस दिया नहीं था। तो हम लोग यहाँ पर थ्रू आउट जो भी बातें करेंगे, जो भी हम लोग वैल्यू की थ्योरी पढ़ेंगे, जो भी हम लोग commodities का डिफ्रेंसिएशन करेंगे, सब कुछ हम लोग एक्सचेंज वैल्यू के हिसाब से, यानी इस कमोडिटी को देने पर हमें एक क्या बदले में कितना मिलता है या बदले में कितनी वैल्यू का सामान मिलता है, इसी वैल्यू के बारे में हम लोग केवल और केवल इस वीडियो में बात करेंगे। देखिए, इन्होंने दो तरीके की कमोडिटीज़ के बारे में भी बताया। सबसे पहले ऐसी कमोडिटीज़ होती है जिन्हें बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं बनाया जा सकता या या रिप्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, ये कह सकते हैं जो रेयर है, एंटीक है। तो इन सब चीज़ों की जो डिमांड, सॉरी, इन सब चीज़ों की जो वैल्यू है वो उनकी scarcity यानी उनकी कमी के अकॉर्डिंगली ली डिटरमाइन की जाती है। जैसे रेयर स्टैचू है, कॉइन्स है, स्कार्स बुक्स है, ठीक, जो थोड़ी बहुत ही अच्छी किताबें हैं या जो रेयर स्टैचूज़ है, कुछ एंटीक आर्ट है या ऐसा कुछ है, तो ये क्योंकि ये कम है इसकी वजह से इसकी वैल्यू ज़्यादा है। ठीक, एक जैसी बहुत सारी किताबें तो आप नहीं बना सकते हो, एक ही बनी हुई है तो उसकी कीमत ज़्यादा होगी। कोई रेयर स्टैचू है, कोई मदर गॉडेस का स्टैचू है, कोई पुराने ज़माने का कोई स्टैचू है, तो उसको आप बहुत ज़्यादा तो रेप्लिकेट नहीं कर सकते हो, बिल्कुल सेम सेम तो नहीं बना सकते हो, कॉइन से उनको सेम नहीं बना सकते हो, इस वजह से इनकी वैल्यू ज़्यादा होती है। दूसरी चीज़ क्या होती है, ये commodities which can be multiplied to any limit, ऐसी चीज़ें जो बहुत ज़्यादा बनाई जा सकती है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई जूता है, कोई पिन है, जैसे पिन मेकिंग इंडस्ट्री होती है, शू इंडस्ट्री है, आपका एग्रीकल्चर कोई प्रोडक्ट है, वीट, राइस या कुछ भी है, पल्सेस है या कोई दूसरी चीज़ है जिसे आप बहुत ज़्यादा करके बहुत अमाउंट में बनाया जा सकता है, तो उनकी वैल्यू किस हिसाब से डिटरमाइन होती है, अमाउंट ऑफ लेबर के अकॉर्डिंग, यानी जिस पे जितना बनाने में जितनी मेहनत लगी है, जितना कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, तो चलिए हम लोग अलग बात करेंगे, फ़िलहाल यहाँ पर अमाउंट ऑफ लेबर की बात हो रही है, तो जितना उस पर मेहनत लगी है उसके अकॉर्डिंगली उसकी वैल्यू को हम लोग नापते हैं या रिकार्डो नापते हैं। अब देखिए इन्होंने pure labour cost theory of value दी है। स्टार्ट से ही हम लोग बात कर रहे हैं, दो तरीके की वैल्यू की थ्योरीज होती है, एक labour cost थ्योरी, एक cost of production theory. Labour cost में जिसमें बताया जाता है कि केवल और केवल लेबर ही रिस्पॉन्सिबल है, है किसी भी चीज़ की वैल्यू को बताने के लिए या किसी भी चीज़ की वैल्यू को नापने के लिए, और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन थ्योरी में बताया जाता है कि उसको बनाने में जो कॉस्ट लगा यानी लैंड, लेबर और कैपिटल या और भी जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उन सबको मिला के जो कॉस्ट बनती है उसके हिसाब से किसी चीज़ की वैल्यू तय की जाती है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि रिकार्डो ने labour cost की बात करी है मेनली, तो हम लोग यहाँ पर इनकी labour cost थ्योरी को लेंगे। अब देखिए इन्होंने लेबर के कुछ फंक्शंस बताए कि लेबर का क्या यूज़ होता है किसी भी चीज़ की वैल्यू को बनाने में या किसी भी चीज़ की वैल्यू किस तरीके से लेबर पे डिपेंड करती है। ये कहते हैं it is the foundation, source and substance of value. ठीक, लेबर को इन्होंने इतनी इंपॉर्टेंस दी है, ये कहते हैं कि लेबर ही है जिस जो एक फाउंडेशन है या फिर आप कह सकते हो सोर्स ऑफ वैल्यू है। फिर ये क्या कहते हैं, it is the cause of changes in absolute and relative values. ये बताते हैं एब्सोल्यूट और रिलेटिव चेंजेस। जैसे फॉर एग्जांपल इसको इस तरीके से समझते हैं, किसी ने किसी एक कमोडिटी, मान लेते हैं एक जूता बनाने में किसी ने ज़्यादा लेबर किया है, ये एक शू है, थोड़ा लग तो नहीं रहा बट मान लीजिए एक ये शू है, एक ये शू है, इसको बनाने में किसी ने ज़्यादा लेबर लगाया है और इसको बनाने में किसी ने कम मेहनत की है, कम हीरे मोती जड़े हैं, कम चीज़ें लगाई है, कम मेहनत करी है, कम इसको घिसा है या कम कुछ चीज़ें, तो इसकी जो रिलेटिव वैल्यू है इस जूते के जो वैल्यू है वो इसके रिलेशन में ज़्यादा होगी क्योंकि इसमें ज़्यादा लेबर लगा है, और इस जूते की वैल्यू इसके रिलेटिव में कम होगी। यानी एक तो ये एब्सोल्यूट वैल्यूज़ को भी बढ़ाता है, लेबर मतलब लेबर रिस्पॉन्सिबल होता है एब्सोल्यूट वैल्यू के लिए, और रिलेटिव वैल्यू के लिए भी लेबर ही रिस्पॉन्सिबल होता है। किसी चीज़ की किसी दूसरे चीज़ के से ज़्यादा वैल्यू क्यों होगी? क्यों? क्योंकि उस पर लेबर ज़्यादा लगा है। तो लेबर जो है वो एब्सोल्यूट आपकी वैल्यू तो, आपके कमोडिटी की वैल्यू तो बढ़ाता ही है, बल्कि साथ ही साथ उसकी वैल्यू दूसरों के मुकाबले में भी बढ़ाता है। तो ये चीज़ रिकार्डो ने बताई थी। It is the closest approximation to the measure of value. इनके ज़माने में और कोई बहुत आ, ऐसी कोई टेक्निक या ऐसा कोई आ, आप कह सकते पैरामीटर नहीं था जिस पे ये वैल्यू को मेजर कर सके, तो सबसे क्लोजेस्ट अप्रॉक्सीमेशन इन्हें लेबर ही लगता था। It serves as an ethical and socio economic justification of prices. ये बताते हैं कि ये एक तरीके से सोसाइटी में एक तरीके का एथिकल जस्टिफिकेशन दिखाता है कि मतलब सही लगता है लोगों को कि हाँ यार जिसने ज़्यादा मेहनत करी उसकी कमोडिटी की वैल्यू ज़्यादा है। तो ये एक तरीके से लोगों को एथिकल भी लगता है और एक तरीके से ये इकोनॉमिक जस्टिस भी देता है। जो लोग ज़्यादा मेहनत करते हैं उनको ज़्यादा पैसा मिलता है या ज़्यादा उस चीज़ की वैल्यू मिलती है। It inter relates economic value and technology. अब ये टेक्नोलॉजी की भी यहाँ पर बात करते हैं। David Ricardo की कई सारी राइटिंग्स से आपको मिलेगा कि किस तरीके से ज़्यादा लेबर की मदद से या ज़्यादा टेक्नोलॉजी की मदद से हम लोग बेटर गुड्स बना सकते हैं, बेटर टेक्नोलॉजी की हेल्प से बेटर ज़्यादा वैल्यू की चीज़ें बनाई जा सकती हैं। तो उन सब चीज़ों को भी यहाँ पर इन्होंने रिलेट किया है। अब देखिए Ricardo has made a distinction between natural price and market price. Similarly जैसे एडम स्मिथ ने बनाया था कि जब डिमांड ज़्यादा होगी तो मार्केट प्राइस बढ़ जाएगी, जब डिमांड कम होगी तो मार्केट प्राइस कम हो जाएगी, और जब डिमांड और सप्लाई एक इक्विलिब्रियम में रहेंगे तो मार्केट प्राइस और नेचुरल प्राइस सेम होगी। वैसे ही यहाँ पर ये भी एक नेचुरल प्राइस की बात करते हैं, एक मार्केट प्राइस की। अब देखिए ये क्या कहते हैं कि मार्केट प्राइस जो है वो कभी-कभी ही टेम्प्ररी जो डिमांड और सप्लाई जो मार्केट में बढ़ती कमती है तो उसकी वजह से कभी-कभी नेचुरल प्राइस और मार्केट प्राइस एक दूसरे से अलग हो सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट प्राइस बढ़ता है नॉर्मल प्राइस से तो प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा, और जब प्रॉफिट बढ़ जाएगा तो कैपिटल भी बढ़ने लगेगा, उसमें इस्तेमाल होने लगेगा। जब कैपिटल इस्तेमाल होने लगेगा तो धीरे-धीरे क्या हो जाएगा, आपका मार्केट प्राइस गिरने लगेगा, यानी ज़्यादा प्रोडक्शन होने लगेगा। तो आपका जो डिमांड बढ़ी थी या जो आपकी मार्केट प्राइस बढ़ी थी वो धीरे-धीरे लोग उसको खरीदने लगेंगे, उसका कंजम्पशन होने लगेगा, सप्लाई बढ़ा दी एक तरीके से। तो क्या हो जाएगा कि फिर वो धीरे-धीरे मार्केट प्राइस फिर कम होने लगेगा। अब जब फिर मार्केट प्राइस कम होने लगेगा तो प्रॉफिट फिर कम होने लगेगा लोगों को। बहुत आपको वही सामान बना जब बिक नहीं रहा है या बिक चुका है बहुत हद तक तो उसके बाद आप वही चीज़ बनाते रहोगे तो आपको उतना मुनाफा तो होगा नहीं, फिर कैपिटल आपका कम हो जाएगा। तो इस तरीके से ये क्या कहते हैं कि शॉर्ट रन में ये सारी चीज़ें होती रहती है कि कभी मार्केट में डिमांड बढ़ गई तो मार्केट प्राइस बढ़ गया, तो लोगों ने प्रोडक्शन ज़्यादा कर दिया और प्रॉफिट थोड़ा सा थोड़े समय के लिए उनको ज़्यादा मिला तो उन्होंने और प्रोडक्शन कर दिया, फिर धीरे धीरे उनका प्रोडक्शन कम होने लगा, सप्लाई ज़्यादा हो गई, डिमांड कम हो गई। ये सारी चीज़ें शॉर्ट रन में चलती है, मगर लॉन्ग रन में ये क्या बताते हैं कि लॉन्ग रन में प्राइस जो है वो सिर्फ और सिर्फ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन पे ही डिपेंड करती है। और इनके लिए जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसमें मेन फैक्टर क्या था आपका, लेबर था। अब देखिए रिकार्डो ने कैपिटल को फिक्स और सर्कुलेटिंग कैपिटल दो चीज़ों में डिवाइड किया। शॉर्ट में है, इसको आपको थोड़ा सा बस जानना चाहिए कि सर्कुलेटिंग कैपिटल क्या होता है। ये ये जो ऐसा सर्कुलेशन से ही आप समझते हैं जो चल रहा हो या जो ऐसा कैपिटल है जिसका इस्तेमाल करा जा रहा हो या जो इस्तेमाल में हो, तो ये इस्तेमाल में रहता है लोगों को उनकी सैलरी देने के लिए या एम्प्लॉय करके रखने के लिए वर्कर्स को बेसिकली। और फिक्स्ड कैपिटल जैसे मशीन हो गई, इक्विपमेंट हो गया, ये ऐसा कैपिटल है जो कि आपको ये पास होना चाहिए इंडस्ट्री को सस्टेन करने के लिए। तो बस यही सर्कुलेटिंग और फिक्स्ड कैपिटल होता है, बहुत कुछ इसमें इंपॉर्टेंट था नहीं। क्रिटिसिज्म हम लोग देख लेते हैं, बहुत हद तक सेम क्रिटिसिज्म है, है जो हमने जो एडम स्मिथ की जब लेबर थ्योरी पढ़ी थी तो उसमें जो क्रिटिसिज्म्स थे ऑलमोस्ट वही क्रिटिसिज्म्स रिकार्डो की थ्योरी में भी है। इनके में पहला क्रिटिसिज्म है कि there is difficulty in measuring labour और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। लेबर को नापना बहुत ही मुश्किल है। पहले ही बताया था अगर कोई बंदा कम स्किल्ड है, लेस स्किल्ड है, तो वो ज़्यादा समय लगा करके काम करेगा कोई चीज़ को, और जो ज़्यादा स्किल्ड है वो कम समय में, कम ले मेहनत में ही वो उतना ही काम कर देगा। तो ऐसा नहीं है कि आप लेबर की मदद से किसी चीज़ की वैल्यू को नाप सकते, किसी की स्किल को नहीं नापा जा सकता, किसी की क्वालिटी जो है, किसी लेबर कोई वर्कर है उसका जो इनहेरेंट क्वालिटी है या जो उसकी स्पेशलाइजेशन है उसे नापा नहीं जा सकता है। लेबर में भी मिसडायरेक्टेड, कभी-कभी गलत जगह पर भी मेहनत हो जाती है। बदला आप घर बनाने की जगह सीमेंट लगाने की जगह, मैंने यही एग्जांपल पहले भी दिया था कि सीमेंट से आप घर बनाने की जगह घर को तोड़ रहे हो और आ, सीमेंट में ज़्यादा पानी मिला दे रहे हो, उल्टा सीधा कुछ कर दे रहे हो, तो वो जो मेहनत आप करोगे ये उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। An article which can not fulfil the purpose for which it was intended can not have value. जिस चीज़ के लिए आप बना रहे हो किसी चीज़ को जिस इंटेंशन से, अगर वही चीज़ नहीं पूरी होती है, आपका काम ही नहीं होता, आपको सेटिस्फैक्शन ही नहीं मिलता किसी चीज़ को बनाने के बाद, तो फिर आपका लेबर जो है वो किसी काम का नहीं है, उसका कोई वैल्यू नहीं है। The main weakness of the labour theory of value is that it ignores the influences of demand. Demand के क्या इन्फ्लुएंसेस होते हैं इस चीज़ को लेबर थ्योरी नहीं समझ पाती है। लेबर थ्योरी कहती है कि जितनी ज़्यादा किसी चीज़ पे आप मेहनत कर रहे हो उसी हिसाब से उसकी वैल्यू होगी, लेकिन चीज़ों की वैल्यू उसकी डिमांड और सप्लाई पे भी बहुत हद तक डिपेंड करती है। कोई चीज़ की डिमांड ही नहीं, आप उसको बना रहे हो, मेहनत कर रहे हो, मान के चलो कोई आ, जैसे कोई पुराने ज़माने की चीज़ है जिसकी अभी फ़िलहाल उतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मानते हैं हम लोग, आप पुराने ज़माने का कोई पेपर इंडस्ट्री है जो काले बिल्कुल जो बहुत पुराने तरीके के पन्ने नहीं होते वैसे पन्ने बना रही है, उसकी डिमांड नहीं है, आप बनाते जा रहे हो, आप लेबर लगा रहे हो, मेहनत लगा रहे हो, कैपिटल लगा रहे हो, लेकिन इन सब चीज़ का कोई वैल्यू नहीं है। क्यों? क्योंकि उसका डिमांड नहीं है मार्केट में। तो इस वजह से ये जो थ्योरी है ये डिमांड को उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देती है, लेबर को देती है। तो ये भी इसका एक क्रिटिसिज्म हो गया। सो ये थी इन शॉर्ट हमारी David Ricardo की theory of value. Pure labour cost theory इस थ्योरी को कहते हैं क्योंकि इन्होंने बेसिकली लेबर की ही बात करी थी, उसी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी थी। इन्होंने commodities को डिफ्रेंशिएट किया था on the basis of multiplicity, जो ज़्यादा मल्टीप्लाई हो पाएगा आ, उसकी वैल्यू लेबर के अकॉर्डिंग होगी, जो नहीं मल्टीप्लाई हो पाएगा उसकी वैल्यू scarcity के अकॉर्डिंग होगी। सो, अगर आपको इस टॉपिक से कोई रिलेटेड कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर आपको इसके अगर नोट्स चाहिए हैंड रिटन तो आप लोग मेरे telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching.